Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, मुझे काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर मैं एक shorts क्रिएटर हूं, मैंने नया नया शॉर्ट का चैनल बनाया है और मैंने अपने चैनल पे 10 वीडियो भी अपलोड कर दी हैं और मैंने जो वीडियो अपलोड करी हैं वो मेरी ओरिजिनल कंटेंट है, मतलब मैंने ओरिजिनल वीडियो बना के अपनी शॉर्ट चैनल के ऊपर डाली हैं, लेकिन फिर भी मेरी वीडियो के ऊपर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, बहुत कम आ रहे हैं, पचास सौ व्यूज़ आके ही रुक जाती है, उसके बाद उस पर व्यूज़ नहीं आते हैं। तो सर मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि यूट्यूब मेरे शॉर्ट चैनल को कब बूस्ट करेगा, कब मेरी वीडियो के ऊपर व्यूज़ आएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी इस तरह की प्रॉब्लम आपके चैनल के ऊपर देखने को मिल रही है तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपकी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि यूट्यूब नए शॉर्ट चैनल को कब बूस्ट करता है। तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब का जो एल्गोरिदम है वो इस तरीके का बना हुआ है कि आप कोई भी नया चैनल बनाएं, यूट्यूब आपके चैनल को पूरा सपोर्ट करता है। तो आपको अपने दिल के अंदर से ये ख्याल निकाल देना है, इस फिक्र को निकाल देना है कि यूट्यूब आपके शॉर्ट चैनल को बूस्ट नहीं करता जो आपने नया शॉर्ट चैनल बनाया है। तो फ्रेंड्स, अब बात आती है कि यूट्यूब आपके शॉर्ट चैनल को, नए शॉर्ट चैनल को बूस्ट कब करता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं और आप सुन के भी हैरान हो जाएंगे कि यूट्यूब आपकी पहली वीडियो से ही आपके चैनल को बूस्ट कर देता है। मतलब आप अपनी पहली शॉर्ट वीडियो उसके ऊपर डालेंगे, उसके बाद तुरंत वो आपकी वीडियो को बूस्ट कर देता है और आपकी वीडियो शॉर्ट फीड में चली जाती है। अब आप कहेंगे कि अगर यूट्यूब मेरी पहली ही वीडियो को बूस्ट कर देता है, मेरे चैनल को बूस्ट कर देता है, तो मेरी वीडियोस के ऊपर व्यूज़ क्यों नहीं आ रहे हैं, क्यों मेरी वीडियो पचास सौ व्यूज़ के ऊपर आकर रुक जा रही है। तो उसका कारण मैं आपको वीडियो में बता देता हूँ। मान लीजिए आपने कोई वीडियो बनाई, उसे शॉर्ट वीडियो को अपने चैनल के ऊपर अपलोड किया, यूट्यूब ने उसे बूस्ट किया, वो शॉर्ट फीड के अंदर गई और वहाँ से उस पर पचास सौ व्यूज़ आए और उसके बाद आपकी वीडियो पर व्यूज़ आना रुक गए। तो इसका कारण ये है कि जितने भी लोगों ने, मान लीजिए पचास सौ जितने भी लोगों ने आपकी वीडियो को देखा है, उन पे जो ऑडियंस रिटेंशन आया है वो आपका अच्छा नहीं आया। मतलब आपकी वीडियो में वो बात नहीं है, उतना दम नहीं है, उतनी इम्प्रेसिव नहीं है जो ऑडियंस को अट्रैक्ट कर सके, ऑडियंस को मजबूर कर सके आपकी वीडियो को देखने के लिए। तो आपको उसी टाइम समझ जाना चाहिए कि आपकी शॉर्ट वीडियो सही नहीं बनी है, आप दूसरी शॉर्ट वीडियो बनाएं। तो आप समझ गए होंगे कि यूट्यूब आपके शॉर्ट चैनल को शुरू से ही बूस्ट कर देता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.